तो दोस्तों kathal ki sabji, kathal ke pakode या फिर kathal ke kofte आप सभी ने बहुत बार बना करके खाए होंगे, लेकिन kathal ke beej ki sabji अगर आपने अभी तक बना करके ट्राई नहीं करी है तो ज़रूर बनाइएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनती है दोस्तों और बनाने में भी एकदम आसान है, झटपट से बनने वाली रेसिपी है दोस्तों। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं, पर उससे पहले दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो कोए की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है कोवा, यानी कि कटहल के बीज ले लेना है और इन सारे ही बीजों को इस तरह से हम छील लेंगे। जो इसका ऊपर का छिलका होता है उसे हमें यहाँ पर निकाल लेना है। तो सारे ही बीजों का छिलका हमने यहाँ पर निकाल लिया है, जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये नज़र आता है। तो इसका छिलका ज़रूर से निकाल लीजिएगा, तभी इसकी सब्जी बनती है दोस्तों। तो यहाँ पर इसे हम साइड में रख देते हैं और एक प्रेशर कुकर लेते हैं। इसमें एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे और तेल जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम सारे जो बीज हैं उसे डाल करके दो मिनट के लिए यहाँ पर हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करके अगर आप इस सब्ज़ी को बनाएंगे तो ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी दोस्तों खाने में, और फ्राई करने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, सिर्फ एक से दो ही मिनट लगता है। तो कोए की सब्ज़ी अगर आप इस तरह से प्रेशर कुकर में बनाते हैं तो ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और झटपट से बन करके तैयार भी हो जाती है। तो यहाँ पर जो हमारा बीज है यानी कि कोआ है वो अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो गया है। तो अब इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो थोड़ा सा अगर कलछुल को टेढ़ा करके निकालेंगे तो जो तेल है वो नीचे ही रह जाएगा। तो इसमें बहुत ही कम तेल यूज़ होता है और ये अच्छे से फ्राई भी हो जाता है कम तेल में। तो यह अब हम सारे ही बीजों को बाहर निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही बढ़िया सब्जी बनती है दोस्तों इसकी। और इस तरह से अब हम इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच और सरसों का तेल डाल देंगे और तेल थोड़ा सा यहाँ पर गर्म हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पर मैंने काली मिर्च, लौंग, तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची इसे यहाँ पर लिया है, एक लाल मिर्च सूखी वाली ली है और आधा छोटी चम्मच के करीब ज़ीरा डाल देंगे और थोड़ा सा हींग डाल देना है और इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा चटका लेना है। तो जैसे ही हल्का सा चटक जाएगा इसके अंदर हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज और प्याज डालने के बाद इसे हमें भून लेना है प्याज को। तो आज इस सब्ज़ी में हम टमाटर बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, बिना टमाटर के इस सब्ज़ी को बनाएंगे। और आप अगर इस तरह से बना करके खाएंगे ना दोस्तों तो इसके आगे आप नॉनवेज भी खाना भूल जाएंगे, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है दोस्तों खाने में। तो इस तरह से प्याज को हमें थोड़ा सा जो है भून लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक और इसमें हम डालेंगे कुटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने इसे बारीक कूट लिया है और इसे हम प्याज के साथ में मिला लेंगे। तो यहाँ पर अभी हमें इसे भूनना नहीं है क्योंकि जब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे तो ये साथ में ही अच्छे से भून भी जाएगा और इसकी जो है अलग से फ्लेवर भी आएगा। तो यहाँ पर प्याज के साथ में इसे हमें नहीं भूनना है, बस मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे कुछ सूखे मसाले, जैसे कि एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर कलर के लिए और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा यहाँ पर तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देना है और थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी हम इसमें डाल देंगे। इन सभी को डालने के बाद हल्का सा इसे हम मिक्स करेंगे प्याज के साथ में ही। तो इसे हम ये जो मसाला है वो जले नहीं, इसलिए इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। तो पहले तो हम सूखे ही मसालों को तेल में इस तरह से एक सेकंड के लिए भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो हम पानी यहाँ पर डाल करके दो मिनट के लिए इसे हमें इसी तरह से मिलाते हुए पका लेना है, जिससे जो मसाला है वो अच्छे से यहाँ पर कुक हो जाएगा और इसमें से अच्छी सी खुशबू भी आने लगेगी। तो आप देख सकते हैं जो हमारा मसाला है वो अच्छे से यहाँ पर भुन गया है। तो मसालों के साथ में जो हमने पेस्ट डाला हुआ था अदरक लहसुन का, वो भी यहाँ पर भुन गया है साथ में। तो इस सब्जी में आज हम जो है ना ही टमाटर का यूज़ कर रहे हैं, ना ही दही का, ना ही मलाई का। और ये सब्ज़ी वाकई में इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी दोस्तों कि आपको यकीन नहीं होगा, जब आप इसे खाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे। तो इस तरह से हम इसे भून करके एक बार अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। तो एकदम इजी है इस सब्ज़ी को बनाना, लेकिन खाने में इसका स्वाद आप जब इसे खाएंगे तो इसके आगे आप नॉनवेज भी खाना भूल जाएंगे। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है दोस्तों खाने में। तो अब पानी एक से डेढ़ गिलास इसमें हम पानी डालेंगे या फिर अपनी ज़रूरत के अनुसार। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी यहाँ पर डाला हुआ है और उसके बाद इसमें हम जो कटहल के बीज हैं उसे हम इसमें डाल देंगे, यानी कोए को डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देना या फिर एक छोटी चम्मच के करीब। और आधा छोटी चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे कोई भी आप मिक्स मसाला, रेडीमेड मसाला यहाँ पर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मीट मसाला लिया हुआ है, इसे हम इसमें डाल देंगे। इसका जो फ्लेवर होता है मीट मसाले का वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आता है, तो इससे जो सब्ज़ी होती है वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से यहाँ पर मिला लेंगे और उसके बाद ढक्कन लगा करके इसमें दो सीटी आने तक इसे हम पका लेंगे। तो एक से दो सीटी में ये आराम से कुक हो जाती है, या फिर आप एक सीटी लगाने के बाद गैस को कुछ देर के लिए धीमा कर दीजिएगा और उसको धीमे आंच पे तीन से चार मिनट के लिए पकने दीजिएगा। इससे भी ये सब्ज़ी बहुत ही आसानी से पक जाती है। तो आप देख सकते हैं जो सीटी है वो यहाँ पर निकल चुकी है, तो इसे हम खोल लेते हैं और हमारा जो ये सब्जी है वो भी बन करके तैयार हो गया है। अब इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती डाल देंगे और इसे अच्छे से यहाँ पर मिला लेंगे। बहुत ही झटपट से बनती है दोस्तों ये सब्ज़ी और खाने में इतनी ज़्यादा लाजवाब लगती है कि आप इसे एक बार खाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं जो हमारी ये कोए की सब्ज़ी है वो बन करके तैयार हो गई है झटपट से। ना ही हमें इसे उबालना पड़ा और ना ही बहुत ज़्यादा इसे फ्राई व्राई कुछ भी नहीं करना है, ना ही इसमें टमाटर वगैरह डालने हैं। तो बहुत ही सिंपल सी ये सब्ज़ी बनी है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगेगी। तो आप देख सकते हैं जो कुआ है वो अच्छे से यहाँ पर सॉफ्ट हो चुका था, तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा दोस्तों, आपको बहुत पसंद आएगी ये सब्ज़ी। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और आप इस रेसिपी को कहाँ से देख रहे हैं, यानी कि इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी कोए की सब्ज़ी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.